हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आप सबका स्वागत है हमारे चैनल padhayidotcom में। फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है समस्यात्मक बालक। आज हम जानेंगे समस्यात्मक बालक या प्रॉब्लम चिल्ड्रंस के बारे में। तो फ्रेंड्स, आप सब वीडियो को एक बार लाइक कर दें और कमेंट करके जरूर बताएं वीडियो देखने के बाद कि कैसी लगी आपको वीडियो, और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें जिससे आप तक हमारी आने वाली सभी नई वीडियोस पहुंच सके। तो हम चलते हैं अपनी टॉपिक की ओर और जान लेते हैं कि समस्यात्मक बालक को कैसे हम अपने सरल शब्दों में परिभाषित कर सकते हैं या फिर लिखित शब्दों में इसकी परिभाषा क्या है। तो हम देख लेंगे कि क्या लिखा हुआ है समस्यात्मक बालक के बारे में। तो लिखा है कि समस्यात्मक बालकों से तात्पर्य उन बालकों से है जो परिवार, कक्षा या विद्यालय में भांति-भांति की समस्याएं उत्पन्न करते हैं। अर्थात ऐसे बालक या फिर समस्यात्मक बालक का अर्थ ये हुआ कि ये बालक जो होते हैं ये जहाँ भी रहे वहाँ नई नई विभिन्न विभिन्न प्रकार की भिन्न भिन्न प्रकार की समस्याएं उत्पन्न करते रहते हैं। ऐसे बालकों का व्यवहार सामान्य से अलग हटकर होता है तथा ये कक्षा अथवा विद्यालय में अपने को ठीक ढंग से समायोजित नहीं कर पाते हैं। ये सामान्य बच्चों से अलग होते हैं, इनका व्यवहार भी अलग होता है और ये, अ, सामान्य बालकों के बीच विद्यालय में, घर में अच्छे से समायोजन नहीं कर सकते हैं। ऐसे, ऐसे बालक अपने अध्यापकों के लिए समस्या बने रहते हैं। समस्यात्मक बालक अनेक प्रकार के हो सकते हैं, जैसे चोरी करने वाले बालक, झूठ बोलने वाले बालक, क्रोध करने वाले बालक, विद्यालय से भाग जाने वाले बालक या गृह कार्य न करने वाले बालक और कक्षा में देर से आने वाले बालक इत्यादि। तो हम इन्हें सरल शब्दों में कह सकते हैं कि ऐसे बालक जो असामाजिक कार्य करते हैं, जो समाज के लिए या घर परिवार के लिए, विद्यालय के लिए योग्य नहीं होता, ऐसे कार्य करते हैं तो उन्हें हम समस्यात्मक बालक के नाम से जानते हैं या कहते हैं। समस्यात्मक बालकों के समस्यात्मक व्यवहार के कारण को जानकर ऐसे बालकों के व्यवहार में सुधार लाया जा सकता है। अध्यापक तथा अभिभावक को चाहिए कि वे जब भी किसी बालक में समस्यात्मक व्यवहार को देखें तो उसके कारण को खोजने का प्रयास करें। मतलब अध्यापक और अभिभावक का कर्तव्य बनता है कि अगर बालक के अंदर कोई समस्या देखते हैं या कोई समस्यात्मक व्यवहार वाले बालक को देखते हैं तो उस व्यवहार का कारण क्या है, उसके समस्यात्मक व्यवहार का कारण क्या है, उसको खोजने का प्रयास करें। प्रायः बालक आवश्यकताएं पूरी न होने पर अत्यधिक लाड प्यार में या कठोर अनुशासन के कारण या असुरक्षा की भावना के कारण विभिन्न प्रकार के समस्यात्मक व्यवहार करता है। परिवार, विद्यालय व समाज का दूषित वातावरण, माता-पिता व शिक्षकों की आवश्यकता से अधिक लाड प्यार अथवा तिरस्कार पूर्वक व्यवहार अथवा कठोर अनुशासन बालकों में समस्यात्मक प्रवृत्ति को बढ़ाता है। इसका मतलब ये है दोस्तों कि बालक को ज़्यादा लाड प्यार मिल जाना और या फिर बहुत ज़्यादा उसका तिरस्कार हो जाता है, दोनों ही सिचुएशन में बालक बिगड़ जाता है और वो समस्यात्मक बालक का रूप ले लेता है।
आगे लिखा है, समस्यात्मक बालकों को उनके समस्यात्मक व्यवहार के लिए प्रताड़ित अथवा दंड दंड न देकर मनोवैज्ञानिक ढंग से शिक्षा प्रदान करनी चाहिए। तो अगर इनके अंदर कोई कमी है, वे बालक के अंदर कोई समस्यात्मक कमी है, कोई समस्या है, तो उन्हें प्रताड़ित न करके, यानी कि दंडित न करके, उन्हें मार पीट के न, गाली न दे के, गलत तरीके का प्रयोग न करके उन्हें मैं मनोवैज्ञानिक ढंग से शिक्षा प्रदान करानी चाहिए। उनके लिए माता पिता तथा अध्यापक उनके अपने उत्तरदायित्व को, माता पिता तथा अध्यापक अपने उत्तरदायित्व को समझकर उनके लिए उपयुक्त वातावरण, सुविधाएँ तथा अवसर प्रदान करें, जिससे उनकी समस्याओं का निराकरण हो सके और समस्यात्मक बालकों की शिक्षा के समय निम्न बातों का ध्यान रखना चाहिए। जो टीचर्स हैं या अभिभावक हैं, उनको इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि मतलब इस इस बा, जो बालक के अंदर समस्या पाई जाती है उसके कारण का पता लगाकर उनके समस्याओं का निराकरण करना चाहिए और उनके शिक्षा में आने वाली कई प्रॉब्लम्स होती हैं या फिर शिक्षा में उनके लिए कई प्रॉब्लम्स आ, आ सकती हैं, तो उनके लिए निम्नलिखित बातों का ध्यान रखना चाहिए। जैसे कि माता पिता को बच्चों के प्रति प्रेम, सहानुभूति तथा सहयोगात्मक व्यवहार करना चाहिए। माता पिता अपने बच्चों के प्रति प्रेम से रहें, ज़्यादा प्रेमपूर्ण व्यवहार ना करें जिससे बालक का डर खत्म हो जाए। तो उसे जो भी चीज़ें सहानुभूति हुई या प्रेम, उसके ज़रूरतों के हिसाब से उसे डांटना भी चाहिए, मतलब सिचुएशन के हिसाब से उसे प्रेम देना चाहिए, डांटना चाहिए, सहानुभूति देनी चाहिए, उनका सहयोग करना चाहिए। इसके अलावा बालकों की मूल प्रवृत्तियों का दमन न करके उनका समन या परि परिशोधन किया जाना चाहिए। बालकों को अच्छे कार्य के लिए प्रोत्साहन तथा पुरस्कार देना चाहिए, इससे उन्हें प्रेरणा मिलती है। बालकों के संगी साथियों पर कड़ी नज़र रखनी चाहिए। बालक जिनके साथ भी खेलता है, घूमता है, उन उन पर कड़ी नज़र रखनी चाहिए, क्योंकि बच्चों पे संगति का असर बहुत जल्दी पड़ता है। इसलिए बालकों को नैतिक शिक्षा प्रदान करनी चाहिए। बालकों को मनोरंजन के उचित अवसर दिए जाने चाहिए। इसके अलावा बालकों की व्यक्तिगत आवश्यकताओं की पूर्ति करनी चाहिए। अध्यापकों का व्यवहार मधुर तथा सहयोगात्मक होना चाहिए। बालकों की आवश्यकता, परिस्थिति तथा क्षमता के अनुरूप ही उन्हें गृह कार्य दिया जाना चाहिए। फ्रेंड्स, बालकों को जो गृह कार्य मिलता है उन्हें उनकी आवश्यकता, परिस्थिति और क्षमता के अनुसार देना चाहिए। इसका अर्थ ये है कि जितनी उनकी आवश्यकता है, जैसी उनकी परिस्थिति और उनकी क्षमता, क्षमता से अधिक नहीं देनी चाहिए। आ, मतलब उनकी परिस्थिति, आवश्यकता और क्षमता के अनुसार उन्हें गृह कार्य देना चाहिए, ताकि उन्हें बोझ भी ना लगे और वो सरलतम पूर्वक अपना कार्य भी कर लें। बालकों में आत्म अनुशासन की भावना विकसित करने के लिए उन्हें उत्तरदायित्वपूर्ण कार्य दिए जाने चाहिए। मतलब उनके ऊपर उनके हिसाब से उनकी क्षमता के अनुसार जिम्मेदारी देनी चाहिए, जिससे उनमें आत्म अनुशासन की भावना विकसित हो। विभिन्न पाठ्य सहगामी क्रियाओं का आयोजन करके बालकों को उनकी रुचियाँ प्रदर्शित करने का अवसर देना चाहिए। मतलब आ, शिक्षा में कई तरीके की क्रियाएँ होती हैं, वाद विवाद प्रतियोगिता, मतलब किसी भी माध्यम से कोई भी ऐसा आयोजन करना चाहिए जिससे बालक के अंदर जो रुचि है उसका प्रदर्शन बालक खुद कर सके। तो फ्रेंड्स, हमने आज के वीडियो में जाना समस्यात्मक बालक के बारे में, उनकी शिक्षा व्यवस्था कैसे की जाए कि उन्हें शिक्षा सरलतम रूप से प्राप्त हो सके, वो रुचि लें शिक्षा में और अपने जो भी उनके अंदर का गुण है, अच्छा गुण, उसका प्रदर्शन कर सकें। तो आप सबको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दें और।